हेलो स्टुडेंट्स आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में अगर आप नवी तह हमारे इस चैनल का सब्सक्राइब नहीं किया एधर प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब आवर चैनल एंड सेर आवर वीडियोज आज हम बात करें क्लास 7 साइन्स चैप्टर वन न्यूट्रिशन इन प्लांट्स की ये नोट्स मेरे खुद के बनाए हुए हैं जिससे मैं आपको पढ़ाऊँगा चलिए स्टार्ट करते हैं और इन नोट्स का में लिंक डिस्क्रिप्ट्टन में दे दूँआ चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास 7 साइन्स चैप्टर वन न्यूट्रिशन इन प्लांट्स न्यूट्रिएंट क्या वदर सबसे बहले हैं अब आता है नूट्रिशन नूट्रिशन क्या होता है नूट्रिशन इस दा मोड ओफ टेकिंग फॉड वाई एन और गनेजम एंड इस यूट्रिशन बाइदा बॉडी नूट्रिशन एक ऐसा मोड है जिसमें ओर्गनिजम अपना खाना लेते हैं और यूट्रिवाइज करते हैं अपने बाडी के लिए और और अर्गनिजम टेक फॉड फॉर बिल्ड देयर बोडी इस और तू ग्रो तू रिपेर डेमेज पार्ट आफ देयर बोडी अब आते हैं ऑट्रॉप ऑट्रॉप क्या होता है ऑट्रॉप मींस होते है शेल फॉट्रॉप्स का मदलब होता है नूरिश्मेंट दा अर्ग मीज अधर ट्रॉप्स मालब नूरिश्मेंट वालब जो दूसरों पर डिपेंड होते हैं खाने के लिए से दे डिपेंड ओन अधर और और अर्गनेजम फोर नूट्रिशन देकर नॉट मेक ओन फूड देमसेल्व और कॉल्ड हेट्रॉप्स जो अपना खाना खुद नहीं और कॉल्ड श्रमाटा चोटे चोटे चीज प्रिजेंट होते हैं लिप चाहिए स्टोमाटा कहते हैं एंड वैसल्स वैसल्स अलाइक पाइप एक यह पाइप की तरह दे फॉर में कंटिनियूस पाथ और पासेज फॉर दा निउट्रेंट टू इच दा लीफ मालब यह एक लगारेफ के तरह हदा आद निउट्रेंट पास कर थे ह्याँ हर एक लीफ के पास यारग वैसल्स अडश Lesson वियो श्रॉट बहलता है और क्लोरोफिल स स्क्राइप यह वारदा क्लोर शिल है फोटा मीन्स लाइट से प्रिपेर कहते हैं, इट इस अ प्रोसेश इन विच ग्रीन प्लांट्स प्रिपेर ओन फोड विद दा हेल्प ओफ कारवन डाय ओक्साइड एंड वाटर इन प्रजेंस अफ सनलाइट एंड क्लोरोफील और फोटोसिंथेटिश मतलब फोटोसिंथेटिश एक ऐसा प्रोसेश जिनमें ग्रीन प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं, कारवन डाय ओक्साइड और वाटर की मदर से किसकी प्रजेंस में सनलाइट और क्लोरोफील की प्रजेंस में, सनलाइट और क्लोरोफील और इसेंचल रिक्वार्मेंट फोटोसिंथेटिस, फोटोसिंथेटिस में ऑक्सिजन जिलीज होता है, और ये कार्वाइडरेट बनाते हैं, जो उनका खाना होता है, और इसमें सनलाइट और क्लोरोफील इसेंचल रिक्वार्मेंट है, फोटोसिंथेटिस के लिए अब हम आपको एक फोटो की मदर से लेता है, और लेंट से यानि की जमीन से वो पानी यानि की वाटर लेता है, उसी प्रोसेस में इसका ऑक्सिजन जिलीज होता है, और कार्वाइडरेट जो बनता हुआ, उसका खुद रखता है, यानि की खुद उसके लिए होता है, उम्मीद करते हैं, फोटोसिंथेटिस समझ में आ गया होगा, अब हम बात करेंगे, अल्गी की, इस आ जनरली फाउंड इन पॉंड्स और स्टेगनेंट्स, वाटर बोडीज, इस आ जनरली फॉंड बाइदा ग्रोथ ऑफ और और कॉल्ड अल्गी, ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ से यह बनती है, इट इस लीमी और ग एक फूड अनौदर प्लांट और कॉल्ड होस्ट, जो दूसरे प्लांट से खाना नहीं लेते हैं, उन्हें होस्ट कहा जाता है, अब आते हैं, पैरसाइट्स, डेट और्गेनिज्म लिव ओन अधर बाडीज, जो दूसरी बाडीज पर रहते हैं, उन्हें हम पैरसाइट ब बात करते हैं, एक उता है, पार्शेली पैरसाइट, गुदेसरा होता है, टोटल पैरसाइट, पैर पैरसाइट कोन सा होता है, अब्टेंस उम आफ देयर नियूक्रेंट अनौट ऑन दा होस्ट, एक्जामपल यह पिस नचराच आफ। आपर एकलर dependent on the host for nutrition. यह host पर एकदम totally depend होते हैं जिसे हम total parasite बोलते हैं इसके example है mistil toy और आब आते हैं insectivorous plant. Insectivorous plants कौन से होते हैं? Some green plants are obtained nourishment partially from soil atmosphere and partially from insects and insectivorous plants. जैसे आपने देखा होगा बहुत से plants होते हैं, insects खाते हैं उन्हें हम insectivorous plants करें जैसे picture plant, venus fly trap, etc. अब हम बात करते हैं separate tropic nutrition. The mode of nutrition in which organism taking nutrients from dead and decaying matter is called separate tropic nutrition. वालो जो सड़ी के लिए मरे हुए matter होता है, उससे यह nutrition लेते हैं हम क्या बोलते हैं separate tropic nutrition. अब हम बात करेंगे symbiosis की, some organism live together and share both shelter and nutrients. जो कुछ organism होते हैं साथ में रहते हैं वो अपना shelter और nutrient दोनों share करते हैं. This relationship is called symbiosis. इस relationship को symbiosis बोलते हैं. जैसे example में certain fungi live inside the root of plants. ठीक अब अगला स्टार्ट करते हैं lichens. इन lichens और chlorophyll containing partner which is an alga and fungus live together. The fungus provides shelter, water and minerals to the alga. जो fungus होता है, shelter, water and mineral प्रोवाइड करता है किसको alga को. इन रिटन और रिटन में alga prepare and provide food to the fungus. और वो fungus को food prepare करके provide करती हैं. अगर कोई भी doubt या question हो तो आप comment में लिख सकते हैं. अगर वीडियो पसंद आई हो तो friends like and subscribe आवर चैनल and share our videos. Thank you for watching.